हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel ease my investment में। फ्रेंड्स, वीकेंड पर जो है एक बड़ी खबर ब्रेक हुई है कि ABG SHIPYARD के डायरेक्टर्स ने अब तक का बैंकिंग सेक्टर का सबसे बड़ा फ्रॉड या घोटाला किया है। लगभग तेईस हज़ार करोड़ के आसपास की फिगर बताई जा रही है, जहां पर 28 बैंक को कंसोर्शियम का लोन था जिसको फ्रॉड डिक्लेयर कर दिया गया है और सीबीआई ने इनके खिलाफ जो है केस रजिस्टर कर लिया है। तो फ्रेंड्स, ऑब्वियस है जब इतना बड़ा घोटाला बैंकिंग सेक्टर में हुआ तो इसका इम्पैक्ट जो है overall stock market specially banking space के शेयर्स पे दिखना लाजमी है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कल किन बैंकिंग शेयर्स में इस न्यूज़ के बेस पर गिरावट देखने को मिल सकती है। डिटेल में इस बारे में हम बात करने वाले हैं। सात बैंकों का सबसे बड़ा एक्सपोजर जो है ABG SHIPYARD में था, जिसमें इकहत्तर सौ करोड़ आईसीआईसीआई बैंक, आईडीबीआई सैंतीस सौ करोड़, एसबीआई पच्चीस सौ करोड़, बीओआई, पीएनबी, आईओबी, एलआईसी जैसे लगभग 28 बैंक का जो है एक्सपोजर ABG SHIPYARD में था, जहां मल्टीपल बैंकिंग फैसिलिटीज इनको जो है फाइनेंस की गई थी। सीबीआई ने इनके डायरेक्टर्स के खिलाफ तेईस हज़ार करोड़ के बैंक फ्रॉड के केस में जो है केस दर्ज कर लिया गया है और ये सीबीआई का अब तक रजिस्टर किया गया सबसे बड़ा बैंक फ्रॉड केस है भारत के इतिहास में। 28 बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ने मिलके आईसीआईसीआई बैंक जो है लीड बैंक था, मल्टीपल जो है बैंकिंग फैसिलिटीज इनको दी थी। और यहाँ पर बैंक्स का कहना ये है कि बैंक ABG SHIPYARD ने फंड्स को डाइवर्ट किया है, जिस पर्पस के लिए लोन सैंक्शन किया गया था उस पर्पस के लिए यूज ना करके फंड को डाइवर्ट कर दिया गया, जिसकी वजह से लोन एनपीए हो गए। 8 नवंबर 2019 को ही बैंक ने इसकी कंप्लेंट कर दी थी और सीबीआई लगातार तब से इस केस पर काम कर रहा है। जुलाई 2016 से इनके लोन एनपीए हैं और 2019 में इसको फ्रॉड डिक्लेयर कर दिया गया था। फ्रेंड्स, आईसीआईसीआई बैंक जो लीड बैंक है उसने ऑलरेडी एनसीएलटी में ABG SHIPYARD के खिलाफ जो है insolvency, corporate insolvency and resolution process के लिए अपील दायर कर दी थी, जो एक्सेप्ट भी हो गई है। फ्रेंड्स, जब भी आप किसी लोन को फ्रॉड डिक्लेयर कर देते हो तो बैंक को उसका उसी टाइम 100% प्रोविज़न करना होता है। सिंस 2019 में ही ये लोन फ्रॉड डिक्लेयर हो गए थे, तो यहाँ पर पूरी प्रोविजनिंग बैंक ने इनकी कर ली है और कोई बड़ा एडिशनल हिट इस केस की वजह से अब बैंक्स को नहीं लेना होगा। जिन बैंक्स का एक्सपोजर जितना भी था वो 100% प्रोविजनिंग ऑलरेडी कर चुके हैं। हालांकि न्यूज़ ये निगेटिव है, पर इसका कोई बहुत बड़ा इम्पैक्ट बैंकिंग शेयर्स या उन शेयर्स पे आए जिनका ABG SHIPYARD में एक्सपोजर है, उसके चांसेस ना के बराबर हैं। मार्केट की करेक्शन के साथ में कल स्टॉक मार्केट करेक्ट हो जाए और बैंकिंग शेयर्स में करेक्शन देखने को मिले, दैट वो नॉर्मल वेज की वजह से ही होगा। यहाँ पर ये ऑलरेडी प्रोविजनिंग कर चुके हैं, पूरा हिट ले चुके हैं। हाँ, अब ये है कि ये ऑलरेडी पहले भी फ्रॉड था और अब सीबीआई ने भी इसको जो है फ्रॉड केस रजिस्टर्ड कर लिया है, तो यहाँ रिकवरी की उम्मीद ना के बराबर है, पर जो भी कुछ रिकवरी इनकी एसेट्स को सेल करके बैंक के पास आएगी वो बैंक का प्रॉफिट ही है, क्योंकि 100% प्रोविजनिंग ऑलरेडी बैंक इस केस में कर चुका है। तो इस न्यूज़ की वजह से बैंक में डायरेक्टली कोई इनको लॉस नहीं होने वाला है, क्योंकि ऑलरेडी प्रोविजनिंग हो चुकी है। तो कल बड़ा करेक्शन देखने को नहीं मिलना चाहिए। हाँ, सेंटीमेंट्स के हिसाब से न्यूज़ थोड़ी सी निगेटिव है। फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस वीडियो को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आपके अपने चैनल ease my investment को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.